आज इस सेशन में मैं बात करूंगा about to the product selling, कि हमारा जो कस्टमर है उसे लाइफ टाइम के लिए कैसे बिल्ड करके रखना है। सेवन स्टेप्स में हम कस्टमर बिल्डिंग मॉडल समझेंगे। आज से पहले मैं गारंटी देता हूं आप लोगों ने ये मॉडल इस तरह से लीन और एक सिंपलेस्ट वे में आज तक नहीं समझा होगा। जिस तरह से मैंने जो सिस्टम बनाया है और थाउजेंड एंड थाउजेंड कस्टमर्स मैं बना रहा हूं और प्रॉपर एक सिस्टम में हम फॉलो कर रहे हैं, उसी तरह से आपको अपने कस्टमर्स का front end, mid end, back end follow कराना है, ताकि आप अपने कस्टमर्स को एक ऐसे फनल में लेकर आ पाए जहां कस्टमर्स हमेशा के लिए आपके साथ में जुड़े। जो जा रहे हैं उन्हें जाने दें, जो रियल हैं लाइफ टाइम के लिए हैं उन्हें कनेक्टेड रहें, और आपको अपने कस्टमर्स को हमेशा रिपीट बनाकर चलना है। आज से पहले आपने इस तरह से चीजें नहीं सीखी होंगी। हम सेवन स्टेप्स देखेंगे, क्योंकि इसके जो देखा जाए तो बाद के और स्टेप्स हैं, ये भी आपको मैं नेक्स्ट जो सेशन होगा उसमें कवर करूंगा। आज हम सेवन स्टेप्स पर बात करेंगे। ये सेवन स्टेप्स आपको लाइफ टाइम कस्टमर बिल्डिंग पर फोकस कराएंगे। स्टेप बाय स्टेप मैं ओपन करता हूं। फर्स्ट ऑफ ऑल इंट्रोडक्शन पर मैं चलूंगा। Why, what defines a lifetime customer, how to turn your message into a moment. Like आपको एक अपना PRODUCT का मैसेज, मार्केटिंग हुक कैसे मोमेंट क्रिएट करेगा वो। टेन स्टेप आपका डिजिटल ट्राइब या फिजिकल ट्राइब कैसे बिल्ड करेंगे। Six ways to activate your digital tribe या physical tribe. Digital physical like आपको ऑनलाइन कैसे एक्टिवेट करना है कस्टमर्स को। स्ट्रक्चर ऑफ मंथली, आपको विजिट्स को कैसे रखना है, इंप्लीमेंट हिडन सीड्स। ये सब चीजों पर आज मैं बात करूंगा और कोशिश क्या करूंगा आपको एक सिस्टम सिखाऊं। So just type R T L in a comment box कि रेडी टू लर्न है आप। Just type R T L in a comment box. Introduction है, कॉन्सेप्ट क्या है, thousand true fans Kevin Kelly. Like ये एक वन ऑफ the इनका कोट है केविन कैली का कि at least you don't required a lakh of peoples in the market, you don't required thousand and thousand lower ticket uh, like uh, customers in your business जो कि आपका आए और खून चूसे। You only required a thousand loyal friend fans जो आपको लाइफ टाइम के लिए पैसा दें। अगर आप सोचें आप लाइफ टाइम कस्टमर्स बना लेते हैं तो एटलीस्ट आपके बिजनेस में जो भी परसेंटेज आज है उसके सौ हजार गुना आप बिजनेस कमाने वाले हैं। सो, आपको फैंस बिल्ड करना है, कैसे होंगे समझिए। एलसीबी मॉडल इंप्लीमेंटेशन क्या कहता है, ये चार जगह इंप्लीमेंट हो सकता है। सबसे पहले सर्विस सेक्टर में क्या होता है समझिए। ओला क्या करता है, सेम एक्वायर करता है कस्टमर्स को, पहले लेकर आया अपने बिजनेस में। ओला ने सेम चीज बताई, भैया आ जाओ आ जाओ आ जाओ, फ्री ऑफर दिया, फ्री राइड ऑफर दी, आज कस्टमर्स हैं, आज बिजनेस बन रहा है। जोमेटो स्विगी आज भी कैश बर्न कर रहे हैं, बट सेम मॉडल काम करता है मार्केटिंग का। तो आज जो आप मॉडल सीख रहे हैं वो एक बिजनेस सीख रहे हैं, एक लेवल सीख रहे हैं कि किस तरह से कस्टमर्स की कोर स्ट्रेंथ है, प्रॉफिटेबिलिटी कैसे आएगी, समझ रहे हैं। थर्ड है उबर मॉडल, सेम चीजें हैं, कस्टमर जो आज सर्विस सेक्टर में अपना रहे हैं बिजनेस मॉडल, वो लोग जो भी स्टार्टअप करते हैं सेम कस्टमर्स को बनाने के लिए ये काम करना ही पड़ता है। सेकंड है PRODUCT. PRODUCT सेक्टर में आप देखेंगे नेटवर्किंग के लिए, डिस्ट्रीब्यूट डिस्ट्रीब्यूशंस के लिए, इनडायरेक्ट सेल्स चैनल पार्टनर्स के लिए अपन PRODUCT सेक्टर में पूरी तरह से एक ऐसा बिजनेस मॉडल बना रहे हैं, क्योंकि अपने को कोर पता है भाई मेरा नेटवर्क नहीं बनेगा, बिजनेस नहीं बनेगा, मेरा डिस्ट्रीब्यूशन बिल्ड नहीं होगा, मेरा नेटवर्क पुअर रहेगा, मेरी प्रॉफिटेबिलिटी कम रहेगी। इनडायरेक्ट सेल्स चैनल पार्टनर्स ज्यादा से ज्यादा बनाने हैं तो ही मैं ज्यादा प्रॉफिट गेन कर पाऊंगा। ये PRODUCT सेक्टर का मॉडल है। रिलीजियस मॉडल है इस्कॉन। इस्कॉन का one of the founder Srila Prabhupada, जो कि मैं जिनको बहुत मानता हूं, और एक उन्होंने उस एज में एक ऐसा सोसाइटी क्रिएट करा, कई सौ मंदिर पूरी दुनिया में बनाए और एक same of code of honour रखते हुए। तो एक जो कहते हैं ना, आज जो लोग बिलीव नहीं करते थे कृष्णा कॉन्शियसनेस में पूरी दुनिया से, मैं आपको ये रिलीजियस बात नहीं बता रहा हूं, मैं बता रहा हूं कि कैसे एक सोसाइटी, कैसे कल्चर, कैसे कम्युनिटी बिल्ड होती है, जो कि आपको भी करनी है। आज मैकडोनल्ड्स है, सेम कॉन्सेप्ट इस्कॉन में आता है कि नहीं आता है, कैसे समझना। सुबह प्रातःकाल आरती साढ़े चार, पूरे इस्कॉन्स में same time, same culture, same code of honour. चार चीजें नहीं फॉलो, चार चीजों को त्यागना होता है, no eating, no like electric, different different things जो मैं अभी नहीं बोल पाऊंगा आपको, but kind of four things को आपको लाइक uh, छोड़ना है और वो सारे कोड ऑफ ऑनर्स आपको फॉलो करने हैं अगर आप इस्कॉन में हैं। सेम टाइम रहेगा पूजा का, सेम चीजें रहेगा। मैकडोनल्ड्स में क्या रहता है, सेम एस के यू रहता है, सेम चीजें रहती हैं। उसी तरह से आपका एस ओ पी बहुत डिपेंड करता है आपके बिजनेस में, फनल्स बनाने में। अगर आप एक फनल बना देते हैं, सेट कर देते हैं, तो it means आप सक्सेस की ओर हैं। आपको समझ में आ जाएगा कि क्या मॉडल फॉलो कराना है। सेकंड मॉडल देखिए, इस्कॉन में सेम हो रहा है, तो फिर क्या आश्रम्स होते हैं, कई तरह के टेम्पल हैं, स्पिरिचुअलिटी सेंटर्स में भी आपको यही फॉलो करने देखने को मिलेगा कि एक मॉडल फॉलो हो रही है। अब आप जिस भी संस्था से या जिस भी रिलीजियस से हैं, वहां देखना आपको आप ही की तरह जब लोग आपको दिखते हैं, आप अट्रैक्ट हो जाते हैं। उसी तरह से कस्टमर्स को वो माहौल देना होता है। आज आपको मैं माहौल दे रहा हूं because of मैं मानता हूं और जानता हूं कि ये माहौल देना बहुत इंपॉर्टेंट है। सो, आपको भी कैसे देना होगा, किस तरह से करेंगे आप, आज आप समझेंगे।
नेटवर्क मार्केटिंग कम्युनिटीज में वन टू ऑल कनेक्शंस रहते हैं, उस तरह से भी कई लोग कम्युनिटीज में बिलीव करते हैं और आप भी वहां पर माहौल दे सकते हैं। काइंड ऑफ स्नैक्स वाले आपके साथ में है तो आप उनको डेवलप कराएंगे। ये अभी हम देखेंगे कि कैसे कस्टमर्स को पूरी तरह से एकत्रित रखा जाएगा और फ्रंट एंड से बैक एंड तक लेकर चलना होगा आपको। अब आज जैसे वन ऑफ the भी मैं गया था सोनी के इवेंट में, तो सोनी का इवेंट जो है वो फोटोग्राफर की एक कम्युनिटी बिल्ड कर रहे हैं, व्लॉगर्स की एक कम्युनिटी बिल्ड कर रहे हैं और पूरा एक इवेंट करा रहे हैं। रिसेंटली श्रीराम फाइनेंस का एक इवेंट था, इसके अलावा मोबाइल्स के इवेंट। ये क्यों करते हैं companies? Because they know very well कि मुझे रियल कस्टमर्स यहीं से मिलेंगे। अगर मैंने कस्टमर्स को अनुभव दे दिया तो कस्टमर्स मेरा है जिंदगी भर के लिए। Goal, thousand people giving you pay you at least one lakh ten lakh rupees per year, जो बिजनेस मॉडल है आपका ये आपको समझना है। Then ten crore year business आप इस तरह से बनाएंगे। ये कैलकुलेशन है। आप अगर इसको ऑर्डर साइज को बढ़ा देंगे आपको वो रेवेन्यू और बढ़ जाएगा, आपका घटा हुआ ऑर्डर साइज होगा तो वो मल्टीप्लिकेशंस पर डिपेंड करेगा। आपको गोल सेट करना है कि एटलीस्ट एक लाख लोग, सॉरी एक लाख का ऑर्डर आपको मिले एक हजार लोगों से, तो आपका ईयरली जो बिजनेस होगा वो टेन करोड़ का होने वाला है। ये आप लोगों का गोल सेट होने वाला है आने वाले छत्तीस महीने में, चार साल तीन साल, ये आप अपना टारगेट सेट करें। टाइप जी एस यानी कि goal set, G S in a short form, goal set. Simple सी बात है, बी टू बी में अपने को इतने बिजनेस हिट करने हैं। अगर अपना बी टू सी है तो अपन रीसेलर्स खड़े करेंगे, यहां से नेटवर्किंग बिल्ड करने वाले हैं। What defines a life time customer? देखिए कैसे बनता है life time customer. First, charismatic product. If you don't have a product जिसमें आपको विश्वास है, जिस PRODUCT के ऊपर आपका फेथ नहीं है, आप लोगों को भी नहीं बेच पाएंगे। यस और नो? यस और नो? भाई अगर मुझे मेरे मसालों पे ही ट्रस्ट नहीं है, उसकी पैकेजिंग को मैं लुलपुल मानता हूँ नहीं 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 बिकेगा, या मुझे it's not about the product packaging और PRODUCT सैम्पलिंग। मैं एक बात बता दूं आपको, it's all about your confidence. First of all, if you believe in कि ये बिकेगा तो बिकेगा, if you believe कि नहीं बिकेगा नहीं बिकेगा। लोग लो पैकेजिंग को बेच रहे हैं, लोग गंदे से गंदे PRODUCT को बेच रहे हैं, लोग मिलावट को बेच रहे हैं, लोग आप मतलब मैं कहना नहीं चाहूंगा बट कुछ भी बेच रहे हैं।
पर उस PRODUCT में अगर ज्यादा जो कहते हैं ब्रांड कॉल, अगर वो PRODUCT ब्रांड कॉल है और सॉल्यूशंस है उसमें और आप वैल्यू दे रहे हो कस्टमर्स को, so it's called charismatic product and charismatic skill जो आपको डेवलप करनी है अपने PRODUCT के अंदर, अपने अंदर। अगर आपका PRODUCT है, आपको बिलीव नहीं है और बिल्कुल हल्का PRODUCT है, ज्यादा दिन नहीं सस्टेन करेगा, मार्केट से आप किक आउट होंगे। आउट ऑफ ट्रेंड PRODUCT है, किक आउट होंगे। आउट ऑफ प्राइसिंग PRODUCT है, किक आउट होंगे। ये लाइफ टाइम कस्टमर बिल्डिंग नहीं हो पाएगी। तो trend according to the market, according to the scenario आपको ये पकड़ना होगा। सेकंड है प्रॉब्लम सॉल्विंग। क्या सॉल्व कर रहे हैं डिस्ट्रीब्यूशन लेवल पर प्रॉब्लम। आज जो ये जितने भी मसाले देख रहे हैं, चिप्स देख रहे हैं लोकल, क्या करते हैं ये ये लो कॉस्ट मार्जिन पे काम करते हैं? नहीं, ये डायरेक्ट कवरेज देते हैं, डायरेक्ट रिटेलर को देंगे या होलसेलर को देंगे, ताकि वो लो मार्जिन के साथ में काम जो कर रहे हैं रिटेलर्स एक एफ एम सी जी ब्रांड के साथ में, उनको वो हाई मार्जिन देते हैं। Problem solving. Third, best service. Service is kind of आपका PRODUCT बिका, आपका कस्टमर बना, तो कस्टमर क्लोजिंग नहीं होती, कस्टमर की ओपनिंग होती है। सर्विस is just like कि मैंने अभी कस्टमर बनाया, मुझे कस्टमर्स बनाने के बाद में सर्विस और सपोर्ट मॉडल देना है। And then careness, careness kind of उनकी परवाह करनी है। People don't care about your product, about yourself, about your machines, plants, they don't care. They care how much you care. Type awesome in a comment box. They care how much you care. People care. It means अगर मेरे पास में आज डायमंड्स के कॉल आते हैं, I'll pick that that call because मुझे पता है कि उनको यही, आपको यही चाहिए। आज मुझे जो भी सिल्वर में कई ग्रुप्स में हूँ, कॉल करते हैं, I'll pick that calls because of मुझे पता है। और ये आपको पता करना चाहिए, ये आपका मिशन होना चाहिए। How to turn your message into a moment, समझिए। First level, your core. Core is just like a, आप फर्स्ट ऑफ ऑल देना क्या चाहते हैं, वन ऑफ the निश में आप क्या सॉल्यूशन देना चाहते हैं, best health, best problem solving, best taste, best your kind of what target market जो चाहिए उसे क्या चाहिए आपको ये पता है।
ये बी टू बी मार्केट की PRODUCT है, तो इसका क्या ब्रेन स्टॉर्म है आपको ये पता है, और ये ये कोर आपके ब्रेन से और आपके माइंड से जुड़ी रहनी चाहिए तो PRODUCT पिक होगा मार्केट में। जैसे वन ऑफ the, जैसे दिव्या है, फलाहारी बेच रही हैं, अच्छा बिजनेस कर रही हैं। कुछ लोग चिप्स का बेच रहे हैं, निश में अच्छा बिजनेस कर रहे हैं। कुछ लोग स्पेसिफिक ज्यादा हैं तो वो थोड़ा स्लो हैं, कुछ लोग जनरलाइज ज्यादा हैं तो स्लो हैं। मतलब आपको टेस्ट करना पड़ेगा कि कोर मैसेज चल रही नहीं चल रही है। Step specific terrific, at least kind of आपको फाइनली अपनी फनल को टेस्ट करना पड़ेगा। सो your core strength आपका सबसे पहला फनल रहेगा। सेकंड है, मार्केट में अगर आपको मूवमेंट खड़ा करना है, जो भी आपका फर्स्ट लेवल आपका कस्टमर होगा, सेकंड पर आएगा, थर्ड पर आएगा, सिर्फ और सिर्फ एक ट्रस्ट की वजह से आएगा। आप ह्यूमन से बिजनेस कर रहे हैं, मैं ह्यूमन से बिजनेस कर रहा हूं, ऐसा तो नहीं है ना आप वेबसाइट पर आए, परचेस करा, चले गए। नहीं, मैं हूं आपके लिए, आपका PRODUCT होगा तो फिजिकल PRODUCT के बाद में वो किसे देखेगा। अगर आज एक मसाला बेच रहे हैं आप, एक चिप्स बेच रहे हैं, सो वो बी टू बी जो कस्टमर्स उस मसाले को या उस PRODUCT को पहुंचा रहा है कंज्यूमर्स तक, तो कंज्यूमर्स को जो PRODUCT चाहिए मार्केट में वो पहुंचाया बी टू बी ने। उस B to B order size में आपका ट्रस्ट कितना है, मतलब like your relationship with the customers, it's matter. आप फर्स्ट जो हंड्रेड कस्टमर्स में से जब तक रिलेशनशिप बिल्ड नहीं करेंगे, लाइक आपका हम्बल, आपके बिजनेस में आप कोर्स मेनली ये चीज नहीं देखेंगे कि इनको सिर्फ और सिर्फ क्या चाहिए, कि मैं अगर इनके साथ में आज बिजनेस कर रहा हूं, ठीक है, दस में से तीन लोग आए, बिजनेस दोबारा दिया, सात लोगों ने नहीं दिया, उसके लिए भी मैं भी आपको बताऊंगा क्या करना है, पर मुझे सबको एक समान देखना है स्टार्टिंग में। फिर जब ये मेरी कैलकुलेशन चलेगी कि यार ये जो जा रहे हैं इनको कहाँ पर रखना है और जो आ रहे हैं इनको कहाँ पर रखना है। So build a trust, start collaborating, collaborate with kind of, जैसे संजीव जी ने लास्ट टाइम एक इनिशिएट लिया कि we have to be purchase, Star Group से हैं, मशीन जहां पर हम बार्गेन कर पाए। Start collaborate offline business owners. आप चिप्स बेच रहे हैं, टारगेट करें कि जो मसाला बेच रहा है ना आपके मार्केट में, आप उसका ऑर्डर साइज पकड़ लें। आपके आसपास में साइकिल पकड़ा, आपने देखा कि यार ये ब्रांड ये ब्रांड दोनों को मैं प्लेस कर सकता हूँ, ऑर्डर साइज बढ़ जाएगा, प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ जाएगी। आप कोलैबोरेट कर लीजिए अपने मार्केट में, आपका PRODUCT जहां पर जा रहा है सेम काइंड ऑफ PRODUCT किसी और के पास है, कोलैबोरेट करिए, फाइंड आउट करिए, मिलिए, ताकि आप उसको एक समझा पाए, भाई तू भी बेच रहा है मैं भी बेच रहा हूँ, मैं क्यों कॉस्ट लगाऊं, तू मेरा PRODUCT बेच मैं तेरा PRODUCT बेचता हूँ। और ये नियर बाई सिटीज में ज्यादा हो सकता है।
अब कई सारे इसमें लूप होल्स है, कई सारे प्रॉब्लम्स है कि वो भी बाद में डिस्ट्रीब्यूटर बना दे, बट हम ऑर्डर साइज बना रहे हैं, हमारा नाम तो जा रहा है ना, हमारा एक ब्रांड हमारा है। सेकंड हम ब्रांड इंट्रोड्यूस करा रहे हैं, इसको बोलते हैं सब्सटीट्यूट ब्रांड स्ट्रेटेजी, उसके थ्रू लेकर चल जाएंगे। भाई एक ही PRODUCT को बेचने ओप्पो वाले आते हैं, एक ही को वीवो बेचते हैं, पर कंज्यूमर्स कस्टमर्स के लिए दोनों अलग अलग कंपनी दिखती है। उस तरह से भी कर सकते हैं आप काम। सेम कैटेगरी ना पकड़ें आपकी बिजनेस की जो कैटेगरी है, डिफरेंट कैटेगरी को कोलैबोरेट करके ऑर्डर साइज को बढ़ा सकते हैं। कितने लोगों को अच्छा लगा strategy? Type good in a comment box. भाई आप फलारी बेच रहे हैं, आप किसी से मखाने का PRODUCT सोर्स कर लीजिए, ब्रांड नेम बना बनाया मिल गया, वेबसाइट पे पुट ऑन करना है आपको। Type good in a comment box. Thank you, thank you. Okay, understand market demand, U M D. देखो मार्केट है ना, अगर आप PRODUCT सेल कर रहे हैं और पैकेजिंग टू सेलिंग पे हैं, आप PRODUCT प्लेस करा सकते हैं और ज़्यादा फोकस टू the market की जो भी हम सर्व करें, अंडरस्टैंड करें और इस पर अपने को फॉलो करना है। एम्पावर लीडर्स, बिजनेस पार्टनर्स। देखो ये पॉइंट है ना उन लोगों के लिए है जो मुझसे अक्सर पूछते हैं कि इन्वेस्टर कहाँ से मिलेंगे। इन्वेस्टर आपको कहीं से नहीं मिलेगा, इन्वेस्टर आपको आपके कस्टमर में से मिलेगा। नंबर वन इन्वेस्टर होता है सुपर स्टॉकिस्ट, सेकंड होता है डिस्ट्रीब्यूटर, और थर्ड होता है वो इन्वेस्टर जब आपका बिजनेस अच्छा चलता है वो आता है, देखता है यार इसके बिजनेस में मैं पैसा लगा सकता हूँ। आप बताते हैं ये मेरा बैलेंस शीट है, ये मेरा बिजनेस है, अगर ये आप इन्वेस्ट करोगे तो I will give you the equity, I will give you the share, और आप अपना एल एल पी में फर्म रजिस्टर करते हैं और वहां पर आप अपने बिजनेस पार्टनर डेवलप करते हैं, या जो आपके ऑलरेडी रिटेल मार्केट में छोटे छोटे जो पार्टनर्स हैं, लाइक रिटेलर्स हैं, होलसेलर्स हैं, आप उनको कुछ ना कुछ ऑफरिंग देते हैं कि यस अभी आप अपना बिजनेस एक्सपेंड करना चाहते हैं, you can come with me, या फिर आप उनको पार्टनरशिप शेयर्स में उनको एम्पावर करते हैं। इस तरह से अपने को पांच, अगर अपन एक मैसेज को मोमेंट में खड़ा करना चाहते हैं, वो हो पाएगा पीपल से, वो हो पाएगा कस्टमर्स के उन लोगों की वजह से जो आपके साथ में कनेक्टेड रहेंगे। ये आपको फॉलो करना है, ठीक है। Type clear in a comment box. तीन स्टेप्स पर मैंने बात करी, अभी right now four steps remaining है। क्लियर? और सब लोग टाइप करें, because अगर आप टाइप नहीं कर रहे हैं it means I can feel कि आप समझ नहीं पा रहे हैं। अभी देखा ना क्लास में हमने जो लोग टाइप करते हैं उन पर ज्यादा ध्यान रहता है टीचर का। जस्ट फील करें कि आप एक स्टूडेंट हैं, आपको लगता है आपको ज्यादा आता है, ये सब पता है, you can go and apply whatever you think, but I am applying same model जो मेरे मेंटर ने अप्लाई करा।
Ten step process of digital या फिजिकल ट्राइब आपको ये समझना है, क्योंकि मैं डिजिटल बोल रहा हूं, आपको मेथड समझना है। दो तरह के मार्केट हैं अभी, एक तो ऑफलाइन मार्केट है और एक ऑनलाइन मार्केट है। अब आपका ये मॉडल होगा कि ट्राइब का मतलब क्या है। ट्राइब का मतलब वो है जो कस्टमर्स है ना ऑलरेडी आपके मार्केट में, जो आपके कस्टमर्स होंगे, जो आपके बिजनेस में लोग होंगे, वो आपकी ट्राइब ही कहलाएगी। और इसीलिए बोल रहा हूं मैं आपको, आपको फिल्टर करना पड़ेगा कस्टमर को। कैसे समझिए, पहले तो ये बनेंगे कैसे, जैसे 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 ये टीम विजिट्स होंगी, आपकी विजिट होंगी फर्स्ट ऑफलाइन में, आप बिजनेस ग्रोथ करेंगे, आपका इवेंट्स होगा, इवेंट्स काइंड ऑफ जैसे कि शादी, आपने देखा होगा शादी पार्टी में सब लोग मिलते हैं। आपने एक नया PRODUCT मार्केट में लॉन्च करा, आपने देखा यार ये सौ रिटेलर्स हैं, सौ की जगह तीन सौ देख लिया आपने, एक मार्केट सर्वे करा है, तीन सौ रिटेलर्स को मैं एक इवेंट में बुलाना चाहता हूँ, नया PRODUCT इंट्रोड्यूस कर रहे हैं आप मार्केट में। तीन सौ रिटेलर्स का आपने एक लाख रुपए का एक फनल बनाया कि ओवर एवरेज तीन सौ रुपये पर प्लेट खाना होता है, तीन सौ रुपये पर प्लेट खाना, दस बीस हजार रुपये का इवेंट रख दिया, कुछ रिकॉग्नाइजेशन अवार्ड्स रख दिए, कुछ दस बीस लोगों को वहां पर आपने इंट्रोड्यूस करा जो कि ए मॉडर्न ट्रेड मार्केट में थे, जिनका बिजनेस अच्छा है, जहां आपके आइडल कस्टमर्स हैं, उनको आपने इंट्रोडक्शन में डाल दिया। अब एक्सपोजर कैसे दिलाएंगे अपने आप को, समझिएगा। तीन सौ में से ढाई सौ लोग आए आपके इनवाइट करने पर, तीस चालीस लोग आपके घर के थे, तीन सौ लोगों का खाना हुआ, थ्री हंड्रेड पर प्लेट था, एक लाख रुपए की इन्वेस्टमेंट हुई। वो तीन सौ लोग आपके साथ में रहेंगे नहीं रहेंगे अभी डिसाइड नहीं हुआ है, पर अब डिसाइड कैसे होगा समझना। आपने ऑफलाइन इवेंट में अपना PRODUCT इंट्रोड्यूस कराया, PRODUCT के बारे में बताया, डिस्काउंट के बारे में बताया, स्कीम के बारे में बताया, ऑफर के बारे में बताया। एक डेढ़ डेढ़ घंटे का वो रहा, एक डेढ़ घंटे नाचने कूदने और इस तरह का इवेंट रहा। अब सोचो ऑफलाइन मार्केट में आप जाते हैं, वो तीन सौ कस्टमर तक पहुंचने के लिए आपको छह महीने चार महीने लगते हैं कि नहीं लगते हैं लोगों को, उन लोगों को अपने बारे में बताने के लिए। पर पहले ही लेवल पर अपने तीन सौ लोगों को एक से डेढ़ लाख रुपए के इन्वेस्टमेंट से एक इवेंट्स करके एक्सपोजर दिलाया अपने ब्रांड का। कितने लोगों को एग्जैक्टली ये हिट करा है, type H T in a short form कि यस इवेंट्स करके हम एक्सपोजर, अब अगर अपन बाउंस बैक कर रहे हैं, नया PRODUCT ला रहे हैं, ये स्ट्रेटेजी हिट करती है मार्केट में।